हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करेंगे vivo Y12 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है। अगर आपके पास vivo Y12 का स्मार्टफोन है, आप जैसे hard reset करते हैं और आपका जीमेल अकाउंट लॉक लग जाता है, आपका जीमेल अकाउंट लॉक आपको नहीं मालूम है, आप भूल चुके हैं, तो कैसे आपको आपका एफ आर पी लॉक को रिमूव करना है, चलिए इस वीडियो को कंप्लीट आप देखिए। आपको हम बताते हैं फ्री में घर बैठे बिना कंप्यूटर का Y12 का देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग का vivo Y12 का हैंडसेट है, आप फ्री में घर बैठे ही फ्री में कैसे अनलॉक कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो हैंडसेट है उसमें आपको वाईफाई कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको वाईफाई कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको 2 से 3 सेटिंग्स करना है और आपका जो vivo Y12 का हैंडसेट है, जिसमें अगर आपका जीमेल अकाउंट लॉक आप लगा के भूल चुके हैं मार्च 2023 में, यहाँ पर आपको बताएंगे फ्री में घर बैठे ही बिना कंप्यूटर का कैसे अनलॉक कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको करना क्या है, वाईफाई कनेक्ट किए। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर एक आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड नेटवर्क का। जी दोस्तों, यहाँ पर ऐड नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, ऐड नेटवर्क में सेलेक्ट करना है। ऐड नेटवर्क में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, बहुत सारा ऑप्शन खुल के आएगा। यहाँ पर आपका कीबोर्ड वाला ऑप्शन में कुछ भी टाइप करना है, जो आपका मर्जी वो टाइप करना है। टाइप करने के बाद ऑल सेलेक्ट करके रखना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ऑल सेलेक्ट करके रखना है। जैसे ऑल सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर आपका सर्च का ऑप्शन एक देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, सर्चिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च वाला ऑप्शन में सेलेक्ट कर देना है। चलिए सेलेक्ट किए। जैसे ही सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर आपका vivo Y12 का जो हैंडसेट है उसमें आपका वीवो का ब्राउजर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका जो भी अलाउ मांगता है आपको परमिशन अलाउ करना है। यहाँ पर देख सकते हैं वीवो ब्राउजर ओपन हो जाएगा। वीवो ब्राउजर ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर आपको 2 से 3 सेटिंग्स करना है। vivo Y12 का जीमेल अकाउंट लॉक अगर आप लगा के भूल चुके हैं, फ्री में इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, कुछ नहीं करना है, घर बैठे ही अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको सर्च करना है। चलिए एक चीज़ आपको सर्च करना है, जैसे हम बता रहे हैं उसे आपको करना है, कहीं भी वीडियो को बीच में स्किप नहीं करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है V N R O M bypass, search कर लेना है। चलिए सर्च करते हैं और आपको दिखाते हैं आगे आपको क्या-क्या करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए यहाँ पर आपको कंप्लीट देखना है। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में जो आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सिंपल ऐसे बाईपास गूगल अकाउंट का, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना। बहुत सारा ऑप्शन आएगा, लेकिन आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर वाला सबसे ऊपर वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट कर देते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है, उसके बाद आपका एफ आर पी का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुल के आएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको 2 नंबर में एक चीज़ ऑप्शन मिलेगा गूगल क्विक सर्च का। तो सबसे पहले vivo Y12 का ही हैंडसेट है, आप कंफर्म कर लीजिए। यहाँ पर आपका एंड्रॉयड वर्जन 11 है हम लोग का, आपका एंड्रॉयड वर्जन 11 है तो आपका 100% वर्क करेगा। तो यहाँ पर आपको 2 नंबर में गूगल क्विक सर्च में सेलेक्ट कर देना है, ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पर ओपन करते हैं आपका गूगल खुल के आ जाएगा। लेकिन दोस्तों vivo Y12 का जो एफ आर पी लॉक है, ये हम लोग का एंड्रॉयड वर्जन 11 के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपका एंड्रॉयड वर्जन 11 है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है।
अब यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है गूगल वाला ऑप्शन में, यहाँ पर आपका भी लिखना है। जी हाँ दोस्तों, बड़ा भी लिखना है, कैपिटल अक्षर में भी लिखकर आपको स्पेस देना है, ठीक है। जैसे देते हैं यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में आपको देखने को मिलेगा भी आपका ऑप्शन आ जाएगा। नीचे में आप दोस्तों यहाँ पर आपको भी ऐप्स स्टोर का एक ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे फास्ट में भी ऐप्स स्टोर का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। तो सेलेक्ट जैसे आप करते हैं यहाँ पर आपका भी ऐप्स स्टोर वीवो का जो रहता है वो आपका वीवो का स्टोर ओपन हो जाएगा। अब ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और उसको इंस्टॉल कर देना है। चलिए क्या इंस्टॉल करना है आपको दिखाते हैं। इस वीडियो को कंप्लीट करना है, कहीं भी बीच में स्किप नहीं करना है। चलिए यहाँ पर आपको सर्च करना है एक्टिविटी मैनेजर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको एक्टिविटी मैनेजर आपको डाउनलोड करना है। चलिए यहाँ पर आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं, इंस्टॉल करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिविटी मैनेजर आ चुका है हम लोग का। यहाँ पर आपको लोगो देख लेना है, सेम लोगो होना चाहिए, सेम आपको यहाँ पर देख के आपको इंस्टॉल करना है। चलिए यहाँ पर हम लोग डाउनलोड करते हैं, उसके बाद इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पर हम लोग का डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है, चार से पाँच मिनट भी लग सकता है। आपका नेट जितना अच्छा चलेगा उतना अच्छा है। तो यहाँ पर आपको वेट करना है और आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना। देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग का डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। आपको यहाँ पर वेट करना है। चलिए वेट करते हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे vivo Y12 का जो जीमेल अकाउंट लॉक आप लगा के भूल चुके हैं उसको कैसे रिमूव करना है। यहाँ पर आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका जो ऐप्स है वो लोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको वेट करना है, आपका लोडिंग होगा, उसके बाद आपको वेट कर लेना है। चलिए वेट करते हैं और उसके बाद आपको बताते हैं आगे आपको करना क्या है। तो यहाँ पर हम लोग का लॉगिन होने के बाद ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल के आएगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, नीचे में एगो सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, नीचे में आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट किए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, फैक्ट्री टेस्ट बोल के एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको सर्च करना है फैक्ट्री टेस्ट। फैक्ट्री टेस्ट यहाँ पर आपको सर्च करना है। देख सकते हैं यहाँ पर फैक्ट्री टेस्ट आ चुका है हम लोग का सबसे ऊपर में। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, फैक्ट्री टेस्ट में सेलेक्ट करना है। चलिए फैक्ट्री टेस्ट में सेलेक्ट करके आपको दिखाते हैं। फैक्ट्री टेस्ट में सेलेक्ट किए हैं, बहुत सारा यहाँ पर ऑप्शन खुल के आएगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको फैक्ट्री टेस्ट में पहला छोड़ के दूसरा नंबर में सेलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, दूसरा नंबर में सेलेक्ट करना है, पहला छोड़ना है, दूसरा नंबर में सेलेक्ट कर देना है। चलिए दूसरा नंबर में सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट किए। अब यहाँ पर जैसे सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आएगा। लास्ट में थ्री नंबर में इंजीनियर का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। इंजीनियर में ऑप्शन में सेलेक्ट करने के बाद बहुत सारा फिर से ऑप्शन खुल के आएगा। सबसे ऊपर में बैक टू होम का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है बैक टू होम में। चलिए बैक टू होम में सेलेक्ट किए। अब यहाँ पर सबसे लास्ट वाला ऑप्शन में टू इंग्लिश का ऑप्शन मिलेगा सबसे लास्ट में, तो टू इंग्लिश में आपको सेलेक्ट कर देना है। टू इंग्लिश में आप जैसे सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग का हंड्रेड परसेंट vivo Y12 का F R P lock and Gmail account lock पूरी तरह से रिमूव हो चुका है बिना कंप्यूटर का, वो भी घर बैठे ही फ्री में।
आपको कमेंट करके बताना है। अगर आपका एंड्रॉयड वर्जन 11 का vivo Y12 का 100% रिमूव हो चुका है जीमेल अकाउंट तो कमेंट करके आपको बताना है। नहीं हो रहा है तो फिर भी आपको कमेंट करना है, आपका एंड्रॉयड वर्जन बताना है। चलिए यहाँ पर आपको कंफर्म करवा दे रहे हैं। सेटिंग्स में सेलेक्ट किए, सेटिंग्स में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका मॉडल नंबर, इसका एंड्रॉयड वर्जन आपको चेक करा के आपको हम बताएंगे vivo Y12 का एंड इसका एंड्रॉयड वर्जन कितना है वो भी आपको चेक कराएंगे। तो यहाँ पर हम लोग अबाउट फ़ोन का ऑप्शन सर्च किए हैं, लास्ट में देख सकते हैं अबाउट फ़ोन आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग का vivo Y12 है, इसका एंड्रॉयड वर्जन 11 है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक।